Hello and welcome to Great Online Academy. मेरा नाम है रविंद्र। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कुछ ऐसे रेलवे इंस्टीट्यूट जिसके बारे में मैंने पहले कवर नहीं किया है, जो हमारी लोकोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं या कोच मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स हैं या फिर हमारे ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट। उस वक्त मैंने इन इंस्टीट्यूट्स के बारे में नहीं बताया था। इन सभी को हम लोग एक साथ आज डिस्कस कर लेंगे। फिर हम लोग जानेंगे जो हमारी भारतीय रेलवे है, जो आज के समय में दुनिया की एक बहुत ही बड़ी संगठन है, वो किस तरीके से फॉर्मेशन उसका स्टार्ट हुआ, भारत में किस तरीके से रेलवे आई, इससे रिलेटेड जो हमारी history है इसके बारे में हम लोग जानेंगे। इसके बाद हम लोग जानेंगे जो हमारी अर्लियर फेमस रेलवेज थी, जो हमारी आज के समय में इंडियन रेलवे एक सेंट्रल इंस्टीट्यूट है। इसके पहले भारत में स्टेट ओन्ड रेलवेज होती थी, अलग-अलग जो हमारे प्रांत थे या हमारे राज्य थे उनकी खुद की रेलवेज होती थी और वो किस तरीके से ऑपरेट करती थी, किनको ज़्यादा रेवेन्यू होता था, उन्हीं रेलवेज के बारे में हम लोग बात करेंगे, क्योंकि इन्हीं रेलवेज से question एग्जाम में ज़्यादा आते हैं। सो इन सभी को हम लोग डिस्कस कर लेंगे। लास्ट में हम लोग वर्ल्ड रेलवे से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। पिछले बार 2016 के paper में एक question आया था वर्ल्ड रेलवे से कि कहाँ पे ऐसा है कि सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिफिकेशन हो चुका है सारे लाइंस का। सो वो question वर्ल्ड रेलवे से रिलेटेड था। सो वर्ल्ड रेलवे से रिलेटेड जितने भी पॉइंट्स हैं वो सारी पॉइंट्स हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे ताकि आपका एक नंबर एग्जाम में पक्का हो जाए। इन सभी टॉपिक्स को हम लोग स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज़ इसे अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरे द्वारा दी गई हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। चलिए तो अब हम लोग बात करते हैं रेलवे इंस्टीट्यूट्स। कुछ ऐसे रेलवे इंस्टीट्यूट्स जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं किए हैं। सबसे पहले हम लोग जानते हैं बाबू जगजीवन राम, जो हमारे रेलवे मिनिस्टर रहे थे 1956 से 1962 तक, और सबसे ज़्यादा बार इंडिया में इन्होंने ही रेलवे बजट को पेश किया है। सो बाबू जगजीवन राम का जो कंट्रीब्यूशन है रेलवे में बहुत ही ज़्यादा है। ये बिहार से आते हैं और एक दलित कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं। इनकी जो डॉटर है मीरा कुमारी जी, वो भारत की सबसे पहली फीमेल लोकसभा स्पीकर रह चुकी हैं। सो इनसे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट्स भी हैं, वो भी हम लोग को जानना चाहिए। सबसे पहला इंस्टीट्यूट है Jagjivan Ram RPF training centre. ये जो हमारी आरपीएफ रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स है उसकी जो ट्रेनिंग होती है लखनऊ में, उस इंस्टीट्यूट का नाम रखा गया है Jagjivan Ram RPF training centre. इसी तरह हमारा मुंबई में एक बहुत ही बड़ा रेलवे का हॉस्पिटल है जगजीवन राम हॉस्पिटल। ये भी रेलवे का हॉस्पिटल है, ये भी जगजीवन राम जी के ऑनर में रखा गया है। जो हमारी आरपीएफ है, इससे रिलेटेड एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट मैं आपको बता देता हूँ। आरपीएफ का जो है अभी नेम चेंज कर दिया गया है, जो उसकी ग्रुप ए सर्विसेज हैं उनका जो नाम हो गया अब हो गया Indian railway protection force service. So इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा, अगर आपसे कभी भी आ जाए कि आरपीएफ का जो है नया नाम क्या हो गया है, तो आप लोग को बताना होगा Indian railway protection force service. Indian और सर्विस वर्ड उसमें जोड़ दिया गया है। सेकेंड पॉइंट है अब national rail and transportation institute के बारे में। देखिए, इस इंस्टीट्यूट को वडोदरा में बनाया गया है, ये एक डीम्ड यूनिवर्सिटी है। अब ये क्या करता है, इसने 2018 से अपने कुछ कोर्सेज को लॉन्च किया है जो रेलवे स्पेसिफिक कोर्सेज होंगे। मतलब बीबीए एंड बीएससी तो ये कराएगा इंस्टीट्यूट, बट उसमें रेलवे से रिलेटेड काफ़ी जो स्पेसिफिकेशन या जो हमारा कोर्स है वो इंक्लूड करेगा। सो बीबीए एंड बीएससी इंस्टीट्यूट से करने के बाद जो रेलवे है वो रिक्रूटमेंट प्रोसेसेस में इस इंस्टीट्यूट से जो हमारे पास स्टूडेंट हैं उनको ज़्यादा प्रायोरिटी देगा। 2018 में 103 स्टूडेंट्स को लिया गया था, जो कि 20 स्टेट जो है वहाँ से सेलेक्ट किए गए थे। और ये जो हमारे स्टूडेंट हैं आगे चल के जब रेलवे में कोई भी रिक्रूटमेंट आता है तो उसमें वो ईजिली रेलवे में ज्वाइन कर सकते हैं। थर्ड एंड फोर्थ पॉइंट है Indian railway research and training centre, जो कि पंचपद राजस्थान में है, और मराठवाड़ा रेल कोच फैक्ट्री ये लातूर महाराष्ट्र में है। 2020 में अभी रिसेंटली ये बनना स्टार्ट हुए है। इसका जो कॉन्ट्रैक्ट है वो रेल विकास निगम लिमिटेड को मिला है, आरवीएनएल। आप सभी लोग जानते होंगे बहुत सारे डेवलपमेंट करती है। सो मराठवाड़ा रेल कोच फैक्ट्री और Indian railway research and training centre, ये दोनों का जो लोकेशन है आपको याद होना चाहिए, पंचपद्र एंड लातूर। चलिए अब हम लोग जानते हैं भारत में जो हमारी रेलवे है उसका आगमन कैसे हुआ। देखिए, भारत में सबसे पहली जो रेलवे की जरूरत है वो 1832 में पड़ी। 1832 में सबसे पहले भारत में रेलवे बनाने का जो निर्णय है वो लिया गया। जो हमारी ब्रिटिश गवर्नमेंट है और कुछ हमारे व्यापारी, ये दोनों लोग मिलकर चाहते थे कि भारत में रेलवे होनी चाहिए जिस तरीके से इंग्लैंड में रेलवे आ चुकी है। इंग्लैंड में 1825 में हमारे जॉर्ज स्टीफेंसन, इनका नाम आप लोग अच्छे से याद रखिए, previous year में इन पे question भी आ चुका है कि विश्व का सबसे पहला रेलवे स्टीम इंजन किसने बनाया था। सो विश्व का सबसे पहले railway steam engine George Stephenson ने बनाया था 1825 में लोकोमोशन नंबर वन।
इस स्टीम इंजन का नाम था लोकोमोशन नंबर वन। इसके बनने के बाद हमारे नॉर्थ इंग्लैंड में स्टॉकटन से डार्लिंगटन तक एक रेलवे को स्टार्ट किया गया 1825 में। सो उसी के तरह देखते हुए जो हमारे भारत के बड़े व्यापारी थे वो ब्रिटिश के गवर्नमेंट से ये मांग करते थे कि आप यहाँ पे भी रेलवे ले आओ, हमारा जो मुनाफा है वो बढ़ेगा, हमको सस्ते में किसी चीज़ को ट्रांसपोर्ट करने का मौका मिलेगा और हम जल्दी चीज़ों को ट्रांसपोर्ट कर सकते हैं। सो भारत में सबसे पहले रेलवे को लाने के लिए इंडियन जो हमारे व्यापारी हैं और ब्रिटिश गवर्नमेंट दोनों का एक इम्पॉर्टेंट रोल रहा है। ये दोनों पॉइंट आप लोग अच्छे से याद रखिए। जॉर्ज स्टीफेंसन विश्व में सबसे पहले रेलवे स्टीम इंजन को बनाए थे और लोकोमोशन नंबर वन उस सबसे पहले स्टीम इंजन का नाम था। चलिए आप लोग से मैं question पूछता हूँ कि इंडिया में सबसे पहले कौन सा स्टीम इंजन बनाया गया है इंडिया की खुद की कंपनी के द्वारा। मैं स्टीम इंजन पूछ रहा हूँ, कौन सी इंडियन कंपनी ने कब सबसे पहले स्टीम इंजन को बनाया है? और आप लोग मुझे ये भी बताइए कि स्टीम इंजन की जो डिस्कवरी है वो किसने की थी। सेकंड पॉइंट है, देखिए जॉर्ज स्टीफेंसन ने हम इंग्लैंड में सबसे पहले स्टीम इंजन को लाया। उसी तरह जब इंडिया में जो सबसे पहले ट्रेन चलाई गई Red Hill to Chintadripet bridge, अभी तमिलनाडु जो हमारा स्टेट है उस वक्त वो मद्रास में था, so Red Hill to Chintadripet bridge तक जो भारत की सबसे पहली ट्रेन चली है। देखिए फर्स्ट रेलवे के बारे में कई बार पूछा जाता है, फर्स्ट पैसेंजर रेलवे तो 1853 के हम लोग आंसर करते हैं। कई बार जो हमारी ये भी नहीं बोला जाता है कि first passenger railway, but option में 1853 होता है, तब भी हम लोग कई बार 1853 को ही टिक मारते हैं। बट अगर हम ये बात कहें ओरिजिनली कौन सी हमारी रेलवे भारत में सबसे पहले चली है, तो Red Hill to Chintadripet bridge के लिए जो हमारी रेलवे थी वो भारत में सबसे पहली रेलवे लाइन थी, सबसे पहली ट्रेन थी जिसको 1837 में चलाया गया था। 1837 में ये एक गुड्स ट्रेन थी जिसका काम होता था जो हमारा लेटराइट स्टोन है इसको रोड बिल्डिंग के लिए लेके जाना। जो हमारा सड़क निर्माण में लेटराइट स्टोन यूज होता है उसका ये ट्रांसपोर्टेशन करती थी। इस पूरे ट्रेन को अगर ट्रेन और इंजन को अलग अलग आपको समझना है, देखिए जो ट्रेन का इंजन है वो तो विलियम एवरी जी ने डिजाइन किया था स्टीम इंजन, बट जो ट्रेन है जिस पे हम लोग लोडिंग करेंगे लेटराइट स्टोन की, वो किसने डिजाइन की थी? तो वो डिजाइन किया था आर्थर कॉटन ने। तो आर्थर कॉटन को भी याद रखना है, विलियम एवरी को भी याद रखना है और जॉर्ज स्टीफेंसन को भी याद रखना है। ये सारे पॉइंट्स आपस में रिलेटेड हैं।
आर्थर कॉटन ने उस ट्रेन को बनाया था और उसका लोकोमोटिव विलियम एवरी ने बनाया था। आर्थर कॉटन ने जो हमारी सेकेंड इंडस्ट्रियल रेलवे है राजा मुंद्रा आंध्र प्रदेश में, सो राजा मुंद्री आंध्र प्रदेश में भी जो हमारी गोदावरी डैम कंस्ट्रक्शन है उसके लिए भी स्टोन्स को ले जाना था। सो जिस तरीके से लेटराइट स्टोन के लिए आर्थर कॉटन ने पहले एक ट्रेन को बनाया था, उसी तरीके से जब हमारा गोदावरी डैम कंस्ट्रक्शन हो रहा था तो उस वक्त भी आर्थर कॉटन ने हम ये रेलवे लाइन राजा मुंद्रा आंध्र प्रदेश में बनाई थी। आंध्र प्रदेश भी उस वक्त मद्रास में ही आता था। तो ये दोनों पहली जो हमारी लोकोमोटिव है ये या और हमारी पहली ट्रेन है इंडिया की, ये कहाँ पे चली थी? मद्रास रेलवे में। तो मद्रास रेलवे ही सबसे पहले इंडिया में ट्रेन्स को लेके आया है। इसलिए इस बात को याद रखिएगा, अगर ये भी question आता है कि कौन सा रेलवे भारत में सबसे पहली ट्रेन को लेके आया था, तो वहाँ पे मद्रास रेलवे को टिक मारना है। जी I P R जो है ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर रेलवे, वो भारत की सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन को लेके आया था। तो ये सारी पॉइंट्स आपको अच्छे से समझ में आनी चाहिए। पैसेंजर ट्रेन जो है वो 1853 में आई थी और सबसे पहले जो हमारी गुड्स ट्रेन है वो 1837 में आई थी। I hope ये सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो गए। चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर। चलिए बात करते हैं अब जो हमारे स्टार्टिंग में कुछ ऐसी रेलवे कंपनीज बनी हैं जिनका आगे चल के इंडियन रेलवे बनाने के लिए मर्जर किया गया था। ये सभी जो कंपनीज है वो ब्रिटिशर्स ही चालू करते थे। ब्रिटिशर्स ही भारत में रेलवेज को लेके आए हैं। अलग-अलग स्टेट प्रोविंस में ब्रिटिशर्स अलग-अलग नाम के रेलवे कंपनीज को बनाए थे। तो देखिए अभी पीछे हम लोग ने बात की दो गुड्स ट्रेन के बारे में, Red Hill to Chinta rapid bridge जो हम लेटराइट स्टोन को लेके जाती थी, और गोदावरी डैम कंस्ट्रक्शन के लिए राजमुंद्री आंध्र प्रदेश में जो डैम कंस्ट्रक्शन के लिए हैवी स्टोन्स को लेके जाती थी। तो ये दोनों गुड्स ट्रेन मद्रास रेलवे के अंडर ही चलती थी। उस वक्त क्या होता था कि मद्रास रेलवे इनको ऑफिशियली हाई रेवेन्यू के लिए नहीं चलाता था, सिर्फ कंस्ट्रक्शन पर्पस से रेलवेज को इंडिया में सबसे पहले लाया गया था। बट 1845 में क्या हुआ, मद्रास रेलवे ने ऑफिशियली अब रेलवेज को ऑपरेट करना स्टार्ट कर दिया। 8 मई 1845 को मद्रास रेलवे नाम की कंपनी बनाई गई और उसी साल ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी के नाम से एक और कंपनी बनाई गई, जो जो सेंटर में ब्रिटिशर्स की गवर्नमेंट थी उसने ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी के नाम से एक और कंपनी बनाई जो पूरे भारत में रेलवेज को ऑपरेट करेगी। और मद्रास में जो मद्रास स्टेट के अंडर रेलवेज थी उस वक्त मद्रास रेलवे के अंडर आती थी। सो इस तरीके से सबसे पहली कौन सी हो जाती हमारी रेलवे कंपनी, मद्रास रेलवे।
फिर क्या हुआ, ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी को बनाने के बाद इसके देखिए नाम में पूरे तरीके से ब्रिटिशर्स का नाम छपा हुआ है। और बहुत लोग भारत में जब रेलवेज आई थी तो वो लोग रेलवे से डरते थे। जो 1857 में जो आज़ादी की क्रांति हुई थी उसमें जो रेलवे जो ब्रिटिशर्स बना रहे थे उस वक्त, उसके लिए भी विद्रोह हुआ था। लोग ये नहीं चाहते थे कि जो भारत में लोग हैं वो एक साथ रेलवेज से ही ट्रैवल करना स्टार्ट करें। उनको लगता था कि ब्रिटिशर्स के रेलवेज आने के बाद हमारा घाटा होगा। जो लोग बैल से सामान को ढोते थे या दूसरे चीज़ों ढोते थे, उनको यही डर लगता था कि अब सारे लोग अगर रेलवे से सामान भेजने लगे तो फिर हम लोग कहाँ जाएंगे। तो 1857 में ईस्ट इंडियन रेलवे कंपनी का बहुत ज़्यादा विद्रोह हुआ था और ईस्ट इंडियन कंपनी जो है बाद में पूरी तरीके से बंद हो गई। 1849 में great Indian peninsular railway GIPR के नाम से जो ब्रिटिश पार्लियामेंट थी, जो इंग्लैंड में थी पार्लियामेंट, ब्रिटिश पार्लियामेंट में एक एक्ट को पारित किया गया था कि अगर इंडिया में कोई भी ब्रिटिशर्स की कंपनी जो इंग्लैंड में काम कर रही है रेलवे का, अगर वो इंडिया में रेलवे को लेके जाती है तो उसको फ्री लैंड दिया जाएगा इंडिया में और पाँच परसेंट गारंटीड रिटर्न दिया जाएगा। अगर उनको लॉस भी होता है तो ब्रिटिश की गवर्नमेंट उनको गारंटीड रिटर्न देगी, उनको कभी भी लॉस नहीं होने देगी। सो ये एक बिल ब्रिटिश पार्लियामेंट में पास किया गया। आप सभी लोगों को पता होगा जो फाइनल डिसीजंस होते थे उस वक्त, जो टोटल रूल है, जो डायरेक्ट रूल है, वो बाद में आया था। पहले जितने भी डिसीजंस होते थे वो ब्रिटिश पार्लियामेंट से होते थे। सो जब तक क्वीन विक्टोरिया को डायरेक्ट रानी नहीं बनाया गया था भारत की, तब तक सारे डिसीजन ब्रिटिश पार्लियामेंट में होते थे। थर्ड पॉइंट है सोलानी एक्वाडक्ट रेलवे के बारे में। देखिए 1851 में क्या हुआ, रुड़की में सोलानी रिवर पे एक एक्वाडक्ट बनाया गया जिसमें नीचे से नदी को पास किया जाता है, सोलानी रिवर को, और ऊपर से गंगा नहर को पास किया जाता है। तो ये जो ब्रिज है वो लोगों के लिए नहीं है, ये नहर के लिए है। सो इस एक्वाडक्ट को इसलिए बनाया गया था कि गंगा नहर से बहुत ही लोगों का इरिगेशन, जो हमारे पानी की ज़रूरत होती है खेती के लिए, जो सिंचाई का काम होता है, वो अफेक्ट हो जाता। सो वो नहर पास नहीं कर पाती थी इस नदी के आने के बाद से। सो इसके लिए एक एक्वाडक्ट को बनाया गया था ब्रिटिशर्स के द्वारा।
उसके लिए एक रेलवे कंपनी को बनाया गया, सोलानी एक्वाडक्ट रेलवे। ये 1851 में बनी थी। इसी तरह 1852 में मद्रास गारंटीड रेलवे कंपनी बनी थी। ये कंपनी अब मद्रास में जितने भी काम होने थे रेलवे के, वो सारे के सारे गारंटीड तौर पे सिर्फ मद्रास रेलवे कंपनी करेगी, इसीलिए इसमें गारंटीड वर्क को जोड़ा गया था। I hope ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए होंगे। तो चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक पर। चलिए अब हम लोग देखते हैं वर्ल्ड रेलवे से रिलेटेड कुछ ऐसे फैक्ट्स जो एग्जाम में डायरेक्टली पूछे जा सकते हैं। वर्ल्ड रेलवे से रिलेटेड पहले भी question आ चुका है। History of Indian railway and DFCCIL में वर्ल्ड रेलवे तो आना नहीं चाहिए, बट इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में डाले जाते हैं ताकि बच्चे एक या दो मार्क्स अपना मिस कर सकें। बट इन पॉइंट्स को भी हम लोग क्लियर करेंगे ताकि आपके वो एक या दो नंबर भी पक्के रहें। तो चलिए सबसे पहले हम लोग जानते हैं विश्व के सबसे पुराने रेलवे ब्रिज के बारे में। देखिए पीछे हम लोग ने बात की कि विश्व में सबसे पहली जो ट्रेन है वो स्टॉकटन से डार्लिंगटन तक 1825 में चलाई गई थी। सो इस ट्रेन को चलाने के लिए एक रेलवे ब्रिज को भी बनाना पड़ा था और यही विश्व का सबसे पुराना रेलवे ब्रिज है, स्कर्न ब्रिज। स्कर्न ब्रिज 1825 में बना है और लोकोमोशन नंबर वन जो सबसे पुराना रेलवे इंजन है जो जॉर्ज स्टीफेंसन ने डिज़ाइन किया था, उस इंजन ने इसको क्रॉस किया था 1825 में। इसी तरह जो हमारी सेकंड पॉइंट है वो है यांगजे रिवर पे बना चाइना में दनयांग कुनशन ग्रैंड रेलवे ब्रिज। ये रेलवे ब्रिज विश्व का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज है। सबसे लॉन्गेस्ट रेलवे ब्रिज की बात करें तो 2011 में जियांगसू प्रोविंस चाइना में बनाया गया है। थर्ड पॉइंट में हम लोग समझेंगे सबसे जो हमारे पुराने टनल जो रेलवे के लिए बनाए गए थे विश्व में, तो सबसे पुराना टनल है फ्रिट्जी टनल। ये इंग्लैंड में बनाया गया था और ये 1793 में ही बना था। 1793 में कोई भी ट्रेन आई नहीं थी, बट इस टनल को बनाया गया था रेलवे के डेवलपमेंट के लिए। जब धीरे धीरे लास्ट में रेलवे इंजन के साथ 1825 में फाइनल ट्रेन चली, सो इस टनल को भी डर्बिशियर इंग्लैंड में बनाया गया था। सो इस बात को भी आप लोग याद रखिए, ये बहुत ही पुराना है 1793 में। चलिए अब फोर्थ पॉइंट क्या है, गॉटहार्ड बेस टनल के बारे में। देखिए गॉटहार्ड बेस टनल क्या है, ये विश्व का सबसे लॉन्गेस्ट और डीपेस्ट टनल है। लॉन्गेस्ट टनल तो है ही और सबसे ज़्यादा नीचे जमीन के भी ये बना हुआ है। सो गॉटहार्ड बेस टनल ये लगभग 57 किलोमीटर लंबा है और 2300 मीटर तक इसकी डेप्थ है और ये स्विट्जरलैंड में बना है।
2016 में 11 दिसंबर से इसकी सर्विसेज को चालू किया गया है। सो अगर सबसे पुराने, सॉरी, सबसे लंबे रेलवे टनल की बात करें तो वो है गॉटहार्ड बेस टनल। देखिए इंडिया में सबसे लंबा रेलवे टनल कौन सा है और सबसे पुराना रेलवे टनल कौन सा है, ये आप लोग को कमेंट करके बताना है। इसी तरह आप लोग मुझे ये भी बताइए कि इंडिया में सबसे पुरानी जो रेलवे ब्रिज है वो कौन सी है। इन सभी चीज़ों के बारे में मैंने अपने सिक्स Lecture में बताया है। अगर आप लोग मेरा Lecture प्रॉपरली फॉलो करते हैं तो आप लोग को बिल्कुल पता होगा। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए, मुझे भी जानना है आप लोग कितना पढ़ाई कर रहे हैं, कितना आप लोग को सब कुछ समझ में आ रहा है। तो चलिए फिफ्थ पॉइंट है, जो हमारे ऐसे देश हैं जिनमें आज तक रेलवेज नहीं आई हैं। तो देखिए विश्व में अभी 27 ऐसे देश हैं जहां पे रेलवेज नहीं आई हैं। किसी एक भी देश के बारे में पूछा जा सकता है। सो जो इम्पोर्टेंट जो कंट्रीज हैं जो इंडिया से काफ़ी कनेक्टेड रहती हैं, Bhutan, Iceland, Kuwait, Libya, Mauritius, Oman, ये कोई भी एक ऑप्शन मैं आपको दे सकता है कि कहाँ पे अभी तक रेलवे नहीं आई है। सिक्स्थ पॉइंट है, देखिए विश्व में सबसे ज़्यादा फुली इलेक्ट्रिफिकेशन किस कंट्री ने कर लिया है, तो वो है स्विट्जरलैंड। और स्विट्जरलैंड के बाद किसने किया है? अर्मेनिया ने। ये जो पॉइंट है ये पहले 2016 के question paper में आई थी कि विश्व में सबसे ज़्यादा फुल इलेक्ट्रिफाइड नेटवर्क किस कंट्री का है, तो वहाँ पे ऑप्शन था स्विट्जरलैंड, तो स्विट्जरलैंड ही उसका सही आंसर था। अगर अभी ये question आता है कि सेकंड नंबर पे किसने कर लिया है, तो आप लोगों को अर्मेनिया याद रखना है। चलिए I hope ये सारे पॉइंट आपको क्लियर हो गए। मैंने सभी टॉपिक्स को बिल्कुल अच्छे से समझाया है। इनके आप नोट्स बनाइए या हमारे PDF फॉलो करिए, ये सभी पॉइंट्स आपको बिल्कुल क्लियर होने चाहिए। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video. जय हिंद।